हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, 24 अकस 2018 की प्रिलिम्स अपडिटर स्रीज में आपका स्वागत है, आज का जो पहला आर्टिकल में आपे डिसकस कर रहे हैं, वो आये गवर्णर की अपोर्णमेंट को लेखे हैं, तो उनके बारे में गवर्णर के अपोर्णमेंट की जो प काम है, वो कह जाता है प्रिस्टेंट साब की द्वारा, आर्टिकल 156 के तहत उनकी एपोर्णमेंट है, वो कह जाती है, राष्टरपती के द्वारा, अब गवर्णर के बारे में तो आप दिखते हैं, गवर्णर है, दिको वो ऐसे एक्जिक्टिव जो पाउर होती है, उनक एक बार पहले क्युशन पूचा है, वो आगे भी कि देखो वैसे क्युशन पूचे जा सकते हैं, तो हमें धान रखना है कि कि किसी भी स्टेट का कार्य कार्य एक्जिक्टिव हैड की बात करते हैं, इसका मतलब वो गवर्णर होता है, वैसे जिसा कि हमने डिसक्स की है, रजयेपाल कितने स्टेट का गवर्णर होगरा, बन सकता है, तो देखो 1956 से पहले ऐसा कोई प्रावधान नहीं था, कि एक राज्येपाल का बन सकते हैं तो ऐसा पहले नहीं था इसको बाद में सेवन्थ जोर्मेंट मेंट हुआ था 1956 में उसके तहर्मेंट मेंट के जू किया गया था तो यह ऐसे फेक्ट से में थोड़े धान है वो रखने है अब हम थोड़े चलते हैं टीनियोर की तरफ कार्यकाल की जब हम बात करें तो देखो पांट साल का बेसिकली इनका कार्यकाल है वो होता है गौर्णर का बट यह के साब को बता कि जो भी रिजामंदिती उसके अधार पर काम करते हैं हम directly यह कह सकते हैं कि जो हमारे परधान मंत्री होते हैं पी म साव होते हैं उनकी एड और एडवाईस पर परजिंद साब काम करते हैं तो मतलब क्या हुआ हूँ जैसा परधान मंत्री चाहेंगे उसी को basically पर्द आपको बता है कि सविधानिक है यह चीज़ भी करना हो तो उसके लिए कोई भी प्रोसेजर वगरा नहीं है कोई भी प्रावधान स्विधान में हमारे सविधान में तो यह चीज़ हमेर धान रखना है तो यह चीज़ भी प्रोसेजर है कि इस इस तरह के वह फूलो करना है और उनको में इंपीस्मेंट के तुर हटा सकते है पर गवर्णर के लिए ऐसा कोई प्रावधान नहीं है यह चीज़ हमेर धान है फूर रखनी है और governor और बात के president के जो powers होती है उनके पास executive power भी होती है और इसे के साथ भी और उनकी जो personal power होते है विटो power के तरह वो powers भी होती है बट इन दोनों में एक main difference यह है कि president साब है मतलब जो राश्टरपती होते है वो क्या कर सकते हैं किसी भी country के साथ diplomatic relation बला सकते है या military power भी उनके पास होती है military के साथ यह power नियजर वो कर सकते है यह दोनों ही power diplomatic और जो military power होती है यह governor के पास नहीं होती है इन दोनों ही power को governor के पास absence या governor को दूर रखा गया है तो यह चीज हमें धान रखनी है कि जो governor से या वो चक्तियों की राजयपाल होते है उनके पास कोई भी diplomatic power नहीं होती है और नहीं उनके पास military power होती है जैसे कि president साब के पास होती है तो यह कुछ basic difference थे या basic चीज़े थी जिनके बारे में यूपियस से की बार चीज़े questions पूछ लेती है तो उनको हमने यहाँ पर discuss है वो किया है next जो हमार आर्टिकल आया है वो है FSSA के बार में तो इसके बारे हम देख लेते है food safety standards के guidance आईए उनको तो यहाँ पर देखते है तो वो basically context ही है कि जो honey is, जो सहद होता है इसकी guidelines होगर है वो भी food safety standards है वो तियार किये गए है FSSA के तो रहा तो हमारे लिए यहाँ पर important होती है वो होती है FSSA food safety and standard authority of India इसके बारे हम discuss करेंगे तो basically सहद की जो quality है इसको secure करने के लिए या इसकी जो quality हो बरकार है इसके लिए कुछ guidance हो यहाँ पर जारी की गए है अब हम देखते है food safety and standard authority of India जो की है FSSA तो यह basically एक हम कह सकते है कि autonomous and statutory body है यह चीज हमें धानक नहीं है क्योंकि इससे पार्लियामेंट का एक टाव हो है food safety and standard act दो जाच है इस act के तहर बनाए गया था तो यह चीज एक important fact बन जाता है मिनिस्ट्री कोन से मिनिस्ट्री है health and family welfare तो यह चीज आनक नहीं है कि autonomous body है जो क्याती है ministry of health and family welfare में इससे के साथ इसको बनाएगा था food safety and standard act 2006 के तहट इसका निर्मान है क्या गया था काम क्या है FSSA का काम यह है कि इंडिया में जो भी food आता है भार से आ रहा हो या इंडिया में food आ रहा हो produce को जा रहा हो उसकी quality है उसको ensure करना मतलब food quality के standards है guidelines हो गारता है करना हो यह सारे काम FSSA के दोरा basically किये जाते है यह चीज हमें धाना वो रखनी है अब अगला important fact यहाता है कि आता है कि इसका इसकी इसकी इंडिया में डिफ्रेंट जगह पर लेबोर्टिज वगरा भी है ताकि उन पर जगी time to time जो food सुक्राइब उनकी inspection वगरा की जाती है ताकि food quality को ensure हो क्याजा सके देखो जब भी हम market से food वगरा करेते हैं पर इस त्रक्राइब में लोगों दिखता है यह बेसिकली FSSAI का कि भाई वो इसकी उसको ensure करी है कि हाँ इसकी quality जो होनी चाहिए guidelines के मुताबिक वो है या नहीं है तो उनको ensure करने के लिए FSSAI का लोगों में देखना ज़रूरी होता है कि food quality कैसी है चाहिए बाहर से चीज़े इंपोर्ट की हुई हो कैसी भी हो उन पर लोगों ना ज़रूरी होता है तो यह थी FSSAI के द्वारा कुछ guidelines को लेके अब देखो जो सहब के लिए जो guidelines जारे की है वो इतनी कुछ important है नहीं हमारे लिए तो इसके बारे में हम देख लेता है कि ट्राइफेड का मतलब है तो इसके बारे में दो तिम फेक्ट्स नहीं important हो जाता है सबसे पहले तो हमें एक देखता है कि भाई ट्राइफेड का काम है क्या यह apex यह apex ऊउड्राइशन के तो पर इसका निर्मान थ्यागत Grade मिनिस्टर के बाद मिनिस्टर के वाट चाहिता है इसका हम बात करें नियर्ग करने है इसका क्या है कि जो प्रोडेक्ट्स और पे खिक्षाना क्यों सब्स sitä करूंने है उनके minor product जिसे के सहथ होगे रहा हुआ है फिर और भी कई तरह करता जैसे काफी सारी चीजे होती है minor products में जा फिर बास की टोकरी में कुछ भी ऐसे product होगे उनको उच्छी दामों में बेजने के लिए ही यह basically traffic body है वो काम करती है इसे के साथ ही travel area उनको skill देने का काम क्या जता है travel area में जो लोग है उनकी capacity को build up करने के लिए basically इसके द्वारा support है वो दिया जता है और इसी के साथ ही उनकी जो brand है travel area के लिए brand है वो value create के लिए उनका काफी help है वो इसके द्वारा की जाती है तो यह चीज हमें थोड़ी धान है वो रखनी है context को इसका कुछ चीज परकार रहता कि अभी last year के बात की जा रही थी last year का जो भी data publish हो है उसमें पता चला है कि Trifad ने जो travel area के products थे उनको 500 गुना जदा बढ़ा उनको international level to value दीजाज़के और उनकी एक तरीक से brand value की जाज़के और उनको अच्छे पैस दामों पे बीच जाज़के तो यह चीज हमें जा रहे हैं Trifad की बादे में अगरा किया है तो हम यहां पर देखते हैं Trades platform के बारे में यह UPC पूछ सकती है तो है कहीं से हम एक्जाम कुछे समझते हैं तब हमें और अच्छा से समझनाएगा जैसे कि मारे लोग कोई भी एक person है उसको कोई company वगरा लगानी है MS में चोटा सा business start करना है तो उसको पैसे अब वो पैसे लेगा कहा से या तो बैंक जाके लेगा या फिर उसको कोई जानकार में कोई हिससे भी उसको पैसे मिले वैसे ले सकता है अगर आप सोच के देखिए कोई एक portal हो उस portal पे वो इनसान अपने information डाल दे कि भेर मैं ऐसे ऐसे business से को start होना चाह रहा हूं यह मेरे पास कीज़ें और मुझे इतना पैसे की जौरत है यह चारा पूरा प्रोजेक्ट प्रोजेक्स है डिटल वहां पे अप्रोड कर दें तो उसके बाद हो क्या जो बहुत सारे जो financiers होते हैं जिनके पास का पैसा होता है वह यहां पर देखें कि हाँ यार कि इस आदमी को इसक कि यहां प्रोजेक्स कर लेगा और उसके आदा पर फिर अपना की काम में वह कर सकते हैं तो इससे क्या होगा इसको पैसे की जुरूत थी जिस इंसान को business start करना था उसको काफी फैदा यहां पर हो जाता है तो उसी के लिए basically प्लेटफोर्म बना गया है यह एक online electronic हम बोचते हैं कि instrumental mechanism का एक CDC बात है कि एक platform है electronic काम इसका यह यह है कि different जो financiers है उनको एक जगे ले क्या आना और MSME सेक्टर के अंदर जो भी financing agency है उनको support देना बलब MSME सेक्टर में जिसको भी पैसे की जुरूत है तो वहाँ पर different financiers इस website के थ्रूँ उनको पैसा distribute है वो basically करते हैं क्योंकि हाँ पर multiple financiers available एते हैं तो वो क्या करते हैं electronic instrumental mechanism है उसकी help से पैसा है आपर invest है वो करते हैं इसके साथ इसका फायदा क्या होता है इसका एक benefit तो होता है कि जो भी MSME सेक्टर का owner है MSME सेक्टर जिसको install करना है उसको सरकार की ज़रूत नहीं होगी सरकार की ज़रूत नहीं उसको सरकार की ज digital हो जाएगे तो उसको जदा बार बारी नहीं होगी या बिल को संबाल के रहेगो सारे काम online ही रहेंगे तो यह एक benefit है वो रहेगा इसके साथ और benefit देखें तो benefit ही रहेंगे एक प्रफलेस काम हो जाएगा इसके साथ ही easy access to fund जिसको भी fund होगा भाई वो online directly account में आ जाएगा बैंकों के चक्कर नीज रहने ही पड़ेंगे online transition के जाएगे तो वो भी शिक्र हो रहेंगे टाइम बचेगा इसके साथ ही बात करें discount है discount है जैसा मैंने आपको बताया कि इंसान को पैसे की जो तो पांचे अमिश्रस आ गए एक कह रहा है मैं 7% पैसा दे रहा हूं एक कह रह हो हमें धान रखना है कि MSME सेक्टर में जो फैनेंसर सपोर्ट देने के लिए different multiple जो फैनेस है वह यहां पर अपना सपोर्ट है वो देते है discount rate की फिल्प से तो आप प्रोसिजर आपको जमने बता है कि seller है वो अपना इनोर्स डाल देगे थी हाँ यह चीज मेरे को सेल्प करन ना तो मतलब उसकी एक फैक्टरिंग यूनिट बना दी जाएगी एक छोड़ा सा टुकुडा बनाते जागी यह मालों की लाख लाख रुपे की EMI यह वो त्यार कर दीगी एक एक क्रोड की EMI यह वो त्यार कर दीगी अब फिर उनकी बोली लगेगी कि हां भई एक पर लगेगा सखम डेट वाला वो बिसली उसके सट्रेट के लिया जाएगा और फिर वो पैसे अकाउंट में ट्रांसफर कर देजाई है यह बैसिकल यहां पर काम है वो किया जाता है नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वह है कोष सयर के बारे में बैसिकली ऐरां के द्वारा गए घरेलो लडा को विए माना तो इस पर उपिए सी मेच्ट फूलंग में directly उसन पूछ सकती है जैसे इंडिया का सुकोई देदेगी या पि इंडिया का तेजस विए माना उसके बार में देदेगी कि विए तेजस है और चाइना को या पिजो हर्कुलिस विए माना ऐसे पेसिन को करवा सकती है तो हमें धानक नहीं जो पोशर है वो फोर्स जन्रेशन का घरली लोड़ा को इमानने इरान के द्वारा बनाय गया था तो उसको लेकर भी नूज आई तो हमें तुड़ा पता होना चाहिए फोर्स जन्रेशन यह चीज़ हमें धाना वो रखनी है नेक्स जो आर्टिकल आया है आई सी ओ एम एस के बारे में इस का मतलब है इंटरनेशनल काउंशल और मॉन्यूमेंट्स एंड साइट्स के बारे में तो है क्या है यह देखते हैं तो को सेज़दी से बात है कि यह है एक लोड में काफी पर्तिस्टी एंजीओ है तो यह चीज़ हमें जान रखनी है है इसका रोम में इसका नुकसान हुआ था इसके साथ ही हम बात करते हैं कि जो आपके लोगिकल साइट थी उनको भी नुकसान पहुंचा है मतलब जो हेर्टेज और जो आपके लोगिकल साइट स है उनको नुकसान है उसके वरपाही करने के लिए या उनको वापस अंजव करने के लिए या फिर उनको सपोर्ट देने के लिए बसिकली यह जो इंस्टूट है यह भी और आगे आ रहे हैं तो उसको लेके कंटेक्श्ट है मतलब केड़ा की जो कल्चर्ट साइट से हैं उन काम के है, इसका महें काम बेसिकले हैं, कि ओर वर्ट में जो भी हेल्टेज सेाथ हैं, उनको कंजाव करना, उनको विएह जुचे करना। और उगर उटों चटिक्रिस्ट हो गी है, वो इस के दोरात लह जाते हैं ताकि हेटेज साइट को कंजोग के अधास के हैं उसको लेके भी एक complete आर्टिकल आया था तो हमने इसे आ पर डिसकस किया तो ये तो थी आज गी हमारी डिसकसन फिलाल की डिसकसन में इतना ही है थैंक्यू और मज़ फो डिसकसन